हाई एवरीवन मैं हुरूभी और आप आए हैं तारा मदू की रसुई चैनल पर तो फ्रेंड्स आज एक बहुती शांदार सी वीडियो लेकर क्या आई हूँ दरसल कुछ दिन पहले मैंने अपने चैनल पर चोकोलावा की रेसिपी को पोस्ट किया था तो वो जो प्रेंस जो था जिससे मैंने चोकोलावा बनाई थे उसको मैंने मनगवाय थे फ्लेवर सम् सप से लेकिन बहुत सारे लोग बोले के मैं हम आई उनलाइन नहीं मगा सकते इसे घर में बनाना सिख आई है बट कुछ लोग बोल रहे हैं कि मैं घर के प्रिमिक्स से शायद बाहर अगर हम यह चीज बना कर दें तो शायद अच्छा एफेक्ट नहीं आएगा, तो कोई आप इजी तरीका बताइए इन चोको लावा को बनाने का, ऐसे ही मैं सर्च कर रही थी इधर उदर, ऑनलाइन, आप देख सकते हैं, यह खुला हुआ है, मैं इसे लाई थी, मैंने इसे टेस्ट किया, और जब मुझे अच्छा लगा तो मैंने इसे अपने और के लिए यूज किया, आज मैं इसी को यूज करके आपको चोको लावा बनाना सिखाऊंगी, काफी बड़ा ओर है, तो कैसे हम मेजरमेंट लेंगे, इसको यूज करके कैसे हमें और चीज़े अड़ करनी है, वो बताऊंगी, केवल तीन चीज़ आपको चाहिए, पानी, बटर और चोको लावा का ये प्रिमिक्स, कैसे आप बनाएंगे, किस तरीके से बनाएंगे, वो मैं आज आज आपको इस वीडिय करके चोको लावा बनाने है, वो सारी प्रोसेस डीटेल में बताऊंगी, और कुछ मेरे चैनल को कमेंट आते हैं, कि मैम इसके अंदर आपको थोड़ा और भरना चाहिए था, या इतना डालना चाहिए था, या उपर तक डालना चाहिए था, तो देखिए, जैसे डोमिनोस म बताऊंगी, प्लस इसकी प्राइसिंग, पैकिंग भी बताऊंगी, तो वीडियो को एंट तक जरू देखिएगा, आप पसंद आए तर लाइक शेक कीजिएगा, चलिए स्टार्ट करते हैं, तो देखिए फ्रेंड्स, यह है मेरा ट्रोको लाइट का एक केजी चोको लावा प्रिमिक्स, और इसके ओपर कॉस्ट तो मुझे दिखी नहीं, बढ़ भीया ने मुझे इसे 350 रुपीज का दिया, मतलब एक केजी, यह साड़े 300 रुपे का आता है, थोड़ा सा मैंने इसमें से यूज़ कर लिया है, और अब हम इसी को यूज़ करके बनाएंगे अपने च 13 बनाने हैं, तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा में इसके ओपर डाल दोंगे, तो इस तरीके से फ्रेंट्स मेजर्मेंट का ध्यान रखिएगा, 6 चोकोलावा में आपका 1.5 कप, कोई भी हो, चोकोलावा का प्रिमिक्स आपका यूज़ होगा, यहां पर 3 कप तो मैंने डाल दिय हैं, salted, unsalted, जो भी आपको मिले, बट अगर professionally किसी को बाहर customer को दे रहे हैं, तो unsalted butter ही use कीजेगा, तो 3-4 cup अपने इसमें melted butter डाला है, आप इसे refined oil से भी बना सकते हैं, बट इतना सारा oil डालेंगे, तो चोकोलावा में जो टेस्ट है ना वो उतना अच्छा नहीं आएगा, ज थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएगा, और पानी एक साथ मठ डालना बस इसी का ध्यान रखेगा, क्योंकि कब पतलाई ही हो जाएगा, आपको पता ही नहीं लगेगा, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा ही पानी डालना है, अंदाजते आधा से 3-4 cup पानी आपका इसमें ज जितना यह शाइनी दिख रहा है ना, खाने में तो ऐसा गजब का बना था फ्रेंट, जो मैंने एक बना करके टेस्ट ही किया था, कि मतलब मैं तो फैन हो गई, तो यहाँ पर बैटर हमारा रेडी हो गया है, तो बीटर से मिक्स करने के बाद ना, इसे स्पेचुला से भी हम तो थोड़ा सा थिक हो जाता है, जैसे मैंने अभी यह प्रॉपर बनाया है, पर अगर मैं इसे दो मिनिट छोड़ दू, यह थोड़ा सा गाड़ा होगा ही होगा, इसमें इतनी कंसिस्टेंसी पे भी मैं एक्स्ट्रा थोड़ा पानी डालूंगी, बिल्कुल मेरे बनाने के रखें, कई लोग इनको skip कर देते हैं, बातों को सुनते भी नहीं है, वीडियो को एंड में देखते हैं, और फिर सारी प्रॉब्लम्स आती है, यह देखिए, एक्स्ट्रा में लगबख एक टिबल स्कून पानी और इसमें एड़ कर रही हूँ, और इसे अब फिर से हम मिक् है, so that मैं आपको टेस्ट करके दिखा सको, चलिए बैटर एकदम पर्फेक्ट बन गया है, अब इनको बनाने के लिए मैं यूज करूंगी, यह चोको लावा के ही मोल्ड, यह मैं 150 का पूरा पकेट लाई थी, जिसमें 50 के यह मोल्ड, तो आप भी किसी अपनी पास की बेकरी कोई भी मेजर्मेंट का आप स्पून या कोई ऐसी चीज नापके लीजिएगा, ताकि सब में बैटर इकुली डिवाइड, तो इसके लिए मैंने यह आइस क्रीम का स्कूपर ले लिया है, और लगभग देर टेबल स्पून इसके अंदर बैटर आता है, और सभी में मैं इत कम है तो डाल देंगे, वैसे मेजर्मेंट लेकर के चलेंगे ना, तो कभी कोई प्रॉब्लम आएगी ही नहीं, वैसा में डाल दिया है, थोड़ा सा यह बच रहा है, तो मैं जिसमें मुझे लग रहा है, हलका सा कम रह गया है, उसमें मैं एक्स्ट्रा डाल रही हूँ, और क क्योंकि मुझे आपको टेस्ट करके भी दिखाना है, तो लास्ट का जरा सा मैं इस मोल्ड में डाल देती हूँ, ताकि इसके अंदर का टेक्शर आपको दिखा सका, क्योंकि जब इसको टेस्ट करने के लिए मैं ट्राइ कर रही थी तो उसका वीडियो नहीं बनाया था, तो मिजर्मेंट अब आपको पता लग गया होगा, तो 14 आपके चोकोलावा बन जाएंगे, अब इनको डालने के बाद ना, जैसे मैं आभी टैप कर रही हूँ, ये भी आपको करना है ताकि ये बिल्कुल प्लेन हो जाएं, ये देखे इस तरीके से, थोड़ थोड़ा टैप कर करता है, और जब तक ये गरम हो रहा है, इसकी जाली वाली रैक परना, मैं ये चोकोलावर रख लेती हूँ, इसके साइस के हिसाप से, मुझे दो शिफ्ट में ये बनाने होंगे, बट कोई बात नहीं, ये OTG का मैथड आप देख चुके हैं, आज एर प्राय का भी देख ल करना है, और 15 मिनिट के बाद, हम इसे निकालेंगे, हमारे चोकोलावा जबर्दस्त बन करके रेडी हो जाएंगे, और इससे ज़्यादा टाइम आपको बिल्कुल भी नहीं देना, अदर्वाइस चोकोलावा आपके नीचे से भी बेक हो गए, तो फिर लावा उनमें नहीं निकलेगा, और देखिए इस प्रिमिक्स में या मेरे घर के प्रिमिक्स में, जो मनें फ्लेवर सम शॉप से प्रिमिक्स आपको बताना यूज किया है, यही एक प्रॉपर तरीका है चोकोलावा बनाने का, क्योंकि मार्केट में भी कोई भी चोकोलेट का चंक इनके अंदर बैटर से ही चोकोलावा का लावा और उपर का क्रस्ट बनता है तो ये बात आप बहुत यहान से सुन ले वो जो मैथड आपने यूट्यूब पर देखे हुँगे कि चॉकलेट का चंक डालते हैं कडाई पर बेख करते हैं वो सब घर के यूज़ के चोकोलावा है उन्हें जाते हैं तो अजर मुझ पर ट्रस्ट है तो मेरी रेसिपी को ऐसे ही ऐसे ही फॉलो कीज़ेगा और यहां देखिए साइड में मैं फिर से एक डॉमिनो का चोकोलावा आपको दिखा रही हूं हमारे बिल्कुल परफेक्ट उसी तरीके के चोकोलावा बने है और यह मैं फ्र आपको दिखा रही हूं कि अंदर इनके जो लावा है वो एस इस है चोकोलावा में उपर की क्रस्ट अच्छे से बेक होती है नीचे लावा जो है वो बैटर का ही बनता है और इसे कच्छा मत समझेए फ्रेंड्स क्योंकि इसमें मैदा वगरा नहीं होता इसके अंदर क्या ह होता है कैसे यह प्रिमिक्स बनता है उसका डीटेल वीडियो अलड़ी में शेयर कर चुकी हो थमनिल साइड में है और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चाहती देख सकते हैं चलिए एक जो हमने एक्स्ट्रा बनाया उसको देख लेते हैं कि कैसा हमारा यह अब जल्दी उनको बना करके खिलाओंगी तो इस तरीके से फ्रेंड्स मेरा यह थर्टीन चोकोलावा का जो यह और है वो कंप्लीट हो गया है अब देख सकते हैं कि बढ़िया लग रहे हैं तो किस लिए मार्केट के चोकोलावा मंगाना जब आप जैसा कोई होम बेकर किस कि घर के आसपास रहता है और आपने यह बना कर अपने लगाए हैं तो कोई सवाल ही नहीं है कि वह आपके पास से दूर जाए यहां पर देखिए पॉट्टोचूट के दौरान एक मेरा तेड़ा और तो मुझे एक एक एक्स्ट्रा बनाना पड़ेगा इस तरीके से फ्रें देख सकते हैं आप इसका enjoyment बहुत ही गजब है अंदर लावा है और इसे आप हकते भर भी रखेंगे ना तो भी इसके अंदर लावा ऐसा ही मिलेगा बढ़ हां जब भी next time खाएं तो इसे हलका सा गरम कर लें तो ज्यादा मजा इसमें आता है तो गजब का स्वाद है फ्रें कि यह दो जगे जाने हैं तो आप इस तरीके से यह जो transparent window वाले box हैं वो मगा करके अपने cupcake लावाई ने दे सकते हैं बहुत अच्छी लुक आती है आपको customer को खोल के दिखाना नहीं होता और जब चीज इतनी अच्छी बना रहे है और उसकी packaging पर थोड़ा सा ध्यान दे दे तो उससे आपकी जो चीज है ना उसकी look बढ़ जाएगी वो attractive लगेगी और जो नहीं भी चाएगा ना वो भी बेबस होके मजबूर होके और इसकी तरफ खिचा चला जाएगा और आपको order देगा तो यहां पर देखिए चार में अपने cupcake वाले box के अंदर रखकर के दे रही तो अगर किसी को घर बैठे domino's वाला चोको लावा का स्वाद मिल जाएगा वो भी 50 रुपे में तो मुझे नहीं लगता कि कोई market में जाकर के इसे लेगा वो आपसे ही लेगा तो जब मैंने calculate किया ना फ्रेंड्स तो एक चोको लावा में जो material लगता है हमारा mold लगता है OTG का जो light का bill आता है वो सब calculate अगर हम जादा से जादा भी करें ना तो 25 रुपीज लगता है और इसे आप सेल कर रहे हैं 50 रुपे मतलब आप double profit इस पर कमाने तो सोचेगा जरूर आज इस प्रमिक्स को मंगवाईएगा try कीजेगा ढूंने की इधर उधर नहीं तो online available है और ब आप से केवल यह support मांगती हूं कि आप इस वीडियो को like share कर देंगे ताकि और लोग भी इस वीडियो से फाइदा उठा सके 350 रुपे से अपने 1500 रुपे तक कमा सके तो आज के लिए बस इतना ही मिलेंगे नेक्स वीडियो में फिर से कुछ नया सीखने के लिए बाबाए ट आपने केर लोग और गरोग डिए प्रियो कि आपने के।